तो डायलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज़ ऑफ मटेरियल के इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक जो हम करने जा रहे हैं वो Dipolar Polarizability है, ठीक है। इसमें हम Dipolar Polarizability को फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे। ओके, सो Dipolar Polarizability को सबसे पहले हम डिफ़ाइन करते हैं। तो Dipolar Polarizability को orientational polarizability भी कहते हैं, is also known as orientational polarizability. तो अभी जो मैं कहने जा रही हूँ आपने फिर लिख लेना है, उसमें ये है कि dipolar polarizability it occurs in materials occurs in materials with permanent dipole moments, materials that contains molecules, ठीक है, उसमें मॉलिक्यूल्स का होना इंपॉर्टेंट है, एटम्स के लिए ये नहीं होता कि ऐसे मटेरियल जो एटम के मिलके बने हो। तो dipolar polarizability occurs in material that contains molecules that have permanent dipole moments even in the absence of any external fields. ये ऐसे मटेरियल्स होते हैं जिनमें मॉलिक्यूल्स ऐसे हों जैसे हमने एच टू ओ का हम देखते हैं, ठीक है, और यहाँ पे एच एच और ये ओ, ठीक है, कि यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है और यहाँ पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आता है, सच that कि यहाँ पे ये वाली साइड ज़्यादा नेगेटिव होती है, ये ज़्यादा पॉजिटिव होती है, और ये molecule without any external applied fields के भी uh, इसकी एक साइड ज़्यादा पॉजिटिव और एक साइड ज़्यादा नेगेटिव, और जैसे अनइक्वल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ जब चार्ज होती है ना तो डाइपोल मोमेंट उसमें इंड्यूस होता है अगर वो दोनों चार्जेस सम डिस्टेंस से सेपरेटेड हों, जबकि जैसे ये हाइड्रोजन एटम्स इससे सेपरेटेड हैं by some finite distance, let's say D वो डिस्टेंस होगा। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम पोलर मॉलिक्यूल्स कहते हैं, ठीक है, जिनमें पहले से ही वो उनकी मॉलिक्यूल्स की नेचर ऐसी होती है कि उनमें पहले से ही डाइपोल मोमेंट होता है, ठीक है। और ऐसे मॉलिक्यूल्स के लिए हम कहते हैं कि इनका ये परमानेंट डाइपोल मोमेंट है, क्योंकि ये मॉलिक्यूल है तो इसके साथ ये डाइपोल मोमेंट होगा ही होगा, ठीक है। ये तो हमने एक आइसोलेटेड एटम ले लिया, मॉलिक्यूल ले लिया ना, आइसोलेटेड मॉलिक्यूल। जब हम पूरी स्टेट को डिस्कस कर रहे होते हैं जिसमें बहुत सारे ऐसे मॉलिक्यूल्स मौजूद होते हैं, तो इन सब के डाइपोल मोमेंट्स की जो डायरेक्शंस होती हैं वो रैंडमली ओरिएंटेड होती है, और हेंस जो उनका टोटल डाइपोल मोमेंट हो जाता है वो ज़ीरो हो जाता है। तो ऐसे मॉलिक्यूल्स में जब आप एक्सटर्नल फील्ड्स को अप्लाई करते हो तो one of the effect that produces, एक तो ये हो सकता है कि एटम खुद ब खुद पोलराइज हो जाए, एक वो आयनिक टाइप का भी अगर इनमें इनके दरमियान की सेपरेशन और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाए, ठीक है, let's say इसकी सेपरेशन हो जाता है, ये आयनिक टाइप हो गया। थर्ड टाइप क्या हो सकती है? थर्ड टाइप ये हो सकती है कि अगर इनके पहले से डाइपोल मोमेंट मॉलिक्यूल की मौजूद है ना, और यहाँ पे वो रैंडमली ओरिएंटेड हैं सारे के सारे, ठीक है, ठीक है, तो ये रैंडमली ओरिएंटेड हैं, तो जब आप एक्सटर्नल फील्ड अप्लाई करेंगे ना तो एक्सटर्नल फील्ड क्या करेगी, that will force the randomly oriented permanent dipoles to orient in a certain direction, जो कि क्या होगी, डायरेक्शन ऑफ फील्ड होगी। उन सब ये एक्सटर्नल फील्ड उन सबको एक ही डायरेक्शन में ओरिएंट करने की कोशिश करेगी और ओरिएंट करने के नतीजे पे जो इनकी डायरेक्शन परमानेंट डायपोल मोमेंट की इसने चेंज की है इस ई फील्ड ने, तो एक नेट डायपोल मोमेंट प्रोड्यूस होगा इस reorientation of permanent dipole moments की वजह से, जिसे हम कहते हैं कि वो है dipolar dipole moment. Let's say तो ओरिजिनली डायपोल्स इनके पहले से मौजूद थे, परमानेंट डायपोल्स मौजूद थे, उनको जब ओरिएंट किया जाता है एक ही डायरेक्शन में तो नेट डायपोल मोमेंट प्रोड्यूस होता है और इसको हम Dipolar polarizability के अंडर लेते हैं कि ये मटेरियल आप पोलराइज हो गया और किस तरह से हो गया, किस रीज़न की वजह से Dipolar polarizability के अंडर हो गया है। और ये तब होती है जब परमानेंट डायपोल मोमेंट्स हों और वो ओरिएंट कर दिए जाएं एक ही डायरेक्शन में। So dipolar polarization arises due to aligning of randomly oriented permanent dipoles in external field direction so that a net dipole moment exist now due to these uh, already uh, uh, due to these already uh, present permanent dipoles। ठीक है, तो एक इलेक्ट्रॉनिक polarizability के एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन की डिस्ट्रीब्यूशन चेंज, एक आयनिक की ये let's say इन दोनों के दरमियान ये एक आयन है, ये दूसरा आयन है, ये इनके दरमियान डिस्टेंस चेंज हो जाए let's say. और तीसरी टाइप क्या है कि let's say ये मॉलिक्यूल पहले से ही एक डायपोल मोमेंट रखता था, लेकिन जब मटेरियल बल्क स्टेट में है तो सारे के सारे डिफरेंटली ओरिएंटेड हैं और नेट डायपोल मोमेंट इनके जो पहले से परमानेंट ये रखते थे वो ज़ीरो हो जाता है, नेट सबका एडअप हो गया। तो अगर ई फील्ड अप्लाई की जाएगी तो ई फील्ड क्या करेगी, इन सबको एक ही डायरेक्शन में करने की कोशिश करेगी। तो इसकी वजह से जो डायपोल मोमेंट जनरेट होता है उसे हम Dipolar polarization और डायपोलर डायपोल मोमेंट कह सकते हैं, और जो polarization होती है उसे हम Dipolar polarization कहते हैं। ठीक है, तो आपने ये डेफिनेशन जो मैंने बताई थी वो लिख लेनी है और आप इसको भी पढ़ सकते हैं, ये मैंने अपने लिए लिखा था तो ये ठीक है, और ये इसकी डेफिनेशन होगी। ओके, सो नेक्स्ट ऑन हम इसकी डायपोल मोमेंट को फाइंड आउट करते हैं और उसको फाइंड आउट करने के लिए हम सपोज़ करते हैं कि एक मटेरियल, ठीक है, इसमें बहुत सारे डायपोल्स मौजूद हैं जिसमें से एक डायपोल ले लेते हैं हम। ठीक है, so consider a dipole system. Dipole system क्यों कहा है, क्योंकि उसमें पहले से डायपोल बाय डिफ़ॉल्ट पहले से जब से वो मॉलिक्यूल बना है उसमें वो डायपोल मोमेंट पहले से ही मौजूद था। ऐसे मॉलिक्यूल्स को पोलर मॉलिक्यूल्स कहते हैं। ठीक है, और ओरिएंटेशन ऑफ polarization क्यों कहा जाता है ये आपको पता चल गया है, क्योंकि इसमें orientation of already made dipoles को दुरुस्त किया जाता है, एक ही डायरेक्शन में किया जाता है ताकि नेट डायपोल मोमेंट क्रिएट हो सके, जो कि पहले रैंडमली ओरिएंटेड था ड्यू टू थर्मल एजिटेशंस कह सकते हैं या इस तरह से थर्मल एनर्जी भी तो होती है ना इनके पास। तो consider a dipole system and out of which consider a one dipole.
Consider out of which consider a one dipole. So हम ये ये मैं डायपोल बना रही हूँ जो कि कुछ एंगल थीटा पे होगा लेट्स से, ठीक है, जो कि कुछ एंगल बना रहा होगा इंसिडेंट ई फील्ड के रिस्पेक्ट से हम वो एंगल बना देते हैं, ठीक है। ये बिल्कुल ऐसे लीनियर नहीं होगा, कुछ एंगल बना रहा होगा, ये शो करता है कि मतलब कुछ डिफरेंट एंगल पे होगा, ठीक है। तो ये डायपोल है और ये इसका ये जो डिस्टेंस है ये डी है दोनों के दरमियान का, ये माइनस क्यू है, ये प्लस क्यू है, ठीक है। तो जब ये ई फील्ड इस पर अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे फोर्स लगेगी पॉजिटिव चार्ज पे, वो क्यू ई होगी और वो क्या होगी, प्लस क्यू ई, ठीक है। और यहाँ पे जो फोर्स लगेगी वो क्या लगेगी, वो लगेगी इस पे चार्ज क्या है, माइनस क्यू इंटू ई, और equal in magnitude but opposite in direction force पे लगेगी, क्योंकि यहाँ पे माइनस क्यू हो गया, वहाँ पे प्लस क्यू हो गया। तो फोर्सेज, नेट फोर्स अगर आप देखेंगे ना इस सिस्टम पे ज़ीरो हो जाएगी, क्योंकि इधर पॉजिटिव लग रही है, इधर नेगेटिव ऐड करेंगे ज़ीरो हो जाएगा। लेकिन इस पर टॉर्क जनरेट होती है, तो टॉर्क जो लगती है इस पर that is equals to moment arm, moment arm है ये डिस्टेंस डी, दो जो जिन ये जो कपल बन रहा है ना, ये दोनों जिस डिस्टेंस पे एक दूसरे के रिस्पेक्ट से, वो D distance D cross with force जो उस पर लग रही है, तो फोर्स ये एफ हम ले लेते हैं, ठीक है। और डी फोर्स क्या है, क्यू ई, क्यू ई होती है ना फोर्स, ठीक है, इलेक्ट्रिक फोर्स लग रही है इस पर, तो क्यू को डी के साथ लिख देते हैं क्योंकि वो स्केलर है, तो जो भी कर लें उसके साथ, तो ये क्यू डी हो जाएगा डायपोल मोमेंट क्रॉस ई, ठीक है। तो टॉर्क हमारे पास किसके इक्वल आ गई है, पी क्रॉस ई के इक्वल आ गई है। ये टॉर्क इस पर लगेगी और ये टॉर्क लगेगी और ये इसको ऐसे रोटेट करेगा और इसका ये जो थीटा एंगल है ना उसको रिड्यूस करने की कोशिश करेगा, और हम ये कह सकते हैं कि ये उसको सीधा करने की कोशिश करेगा, ठीक है। उल्टे काम करता है ये, तो इसे सीधा करने की कोशिश करेगा और अपनी फील्ड जिस डायरेक्शन में फील्ड है ना उस डायरेक्शन में इस डायपोल मोमेंट को, डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन होती है माइनस क्यू से क्यू तक, मीन्स इसकी डायरेक्शन क्या हो गई है, ये है डायपोल मोमेंट की डायरेक्शन, जिससे वो ऐसे करके इधर लाना चाहता है, टॉर्क एक्ट करेगी और उसको वो इस एंगल पे लाने की कोशिश करेगी, ठीक है। और इस कोशिश के बावजूद वो नहीं ला पाती उसको बिल्कुल स्ट्रेट इस ऐसे नहीं ला पाती, और इसका रीज़न ये है कि इस डाइप ये जो डायपोल रखने वाला मॉलिक्यूल है उसके पास थर्मल एनर्जी भी है, जिसकी जो कि ये करने नहीं देती, वो इसके अगेंस्ट एक्ट करती है। तो थर्मल एनर्जी की वजह से, थर्मल मोशंस की वजह से ये फिर डायपोल मोमेंट्स कम्प्लीटली उस डायरेक्शन में नहीं हो पाते, वो मोशन की वजह से आ, कुछ एंगल पे ही रहते हैं। तो अब जो पोटेंशियल एनर्जी मिलती है डायपोल को इसको डाइपोल को जब वो ई फील्ड में रखा जाता है वो इक्वल होती है minus P dot E. P है डाइपोल मोमेंट और ई इलेक्ट्रिक फील्ड जो अप्लाई की है वो माइनस पी ई फिर कॉस थीटा हो गया, ठीक है। ये है इसके पास एनर्जी डाइपोल के पास जब वो इलेक्ट्रिक फील्ड में रखा जाता है। तो जैसे अभी हमने बताया कि थर्मल एनर्जी आगे फिर रोड़े करती है कि तुम ना हो वैसे उस डायरेक्शन में, तो फिर ये फिर अब हम फाइंड आउट करना चाहते हैं कि इसके पास जो डाइपोल्स हैं सारे के सारे उन पे ये फील्ड एक्ट करेगी, सारे के सारे एक ही थीटा एंगल पे नहीं हो पाएंगे, कुछ let's say इतने हो जाएंगे, कुछ इतने ओरिएंट हो जाएंगे, कुछ इतने ओरिएंट हो जाएंगे, कुछ बिल्कुल ऐसे हो जाएंगे। तो ये बहुत सारी डायरेक्शंस में होंगे, जो डाइपोल्स ओरिएंट भी होंगे ना वो डिफरेंट सारे डिफरेंट डायरेक्शन में होंगे। तो एक कांस्टेंट आप नहीं दे सकते कि एक कांस्टेंट डाइपोल मोमेंट जो इनमें इंड्यूस हुआ हो let's say, ठीक है। तो ऐसे जब आपके पास बहुत सारे डाइपोल मोमेंट्स बन रहे हो ना, बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं ना इधर, तो जब ई फील्ड आप अप्लाई करते हैं ना तो सारे के सारे ऐसे नहीं हो जाते कि सारे के सारे बिल्कुल सारे एक ही एंगल पे सारे हो जाएं, ऐसा नहीं होता। कोई ऐसा हो जाता है, कोई ऐसा हो जाता है, कोई ऐसा हो जाता है, लेकिन ऐसा होता है कि इनके नेट जो इलेक्ट्रिक फील्ड के लॉन्गर कंपोनेंट है ना वो नॉन ज़ीरो हो जाता है बस, ठीक है, वो नॉन ज़ीरो हो जाता है बस। तो ये जब आपके पास बहुत सारी वेरिएशन आ रही हो किसी क्वांटिटी में तो आप उसका एवरेज लेते होते हो। तो यहाँ पे भी हम एवरेज लेने की कोशिश करने जा रहे हैं और इससे पहले हम बोल्ट्ज़मैन फैक्टर को डिफाइन कर लेते हैं। बोल्ट्ज़मैन फैक्टर जो है जो प्रोबेबिलिटी है कि जो डाइपोल मोमेंट है वो ओरिएंट होगा थीटा से theta plus d theta direction में, ठीक है। सॉलिड एंगल ये जो ये हमारे पास ये बनती है, ये कोन बनती है, ठीक है, ये कोन बनती है जिसका एंगल अगर आप बनाएं तो वो सॉलिड एंगल डी ओमेगा बनता है। तो डी ओमेगा में ही डाइपोल मोमेंट आ रहा है, उसकी प्रोबेबिलिटी प्रोपोर्शनल होती है बोल्ट्ज़मैन कांस्टेंट के। तो यहाँ पे ये हम लेंगे कि minus U by K T, ठीक है, और एफ ऑफ थीटा ये प्रोबेबिलिटी प्रोपोर्शनल है एफ ऑफ थीटा के और F of theta is actually the Boltzmann factor, ठीक है। तो F of theta equals to e to the power minus U by K T हम कर लेंगे और यू की वैल्यू क्या है minus P E cos theta, तो e to the power minus into minus P E cos theta करेंगे divide by K T, minus minus plus हो जाएगा, तो e to the power P E cos theta by K T ये हमारे पास बोल्ट्ज़मैन फैक्टर आ जाएगा, ठीक है। अब हम निकालते हैं एवरेज डाइपोल मोमेंट। तो एवरेज डाइपोल मोमेंट इक्वल हो जाएगा इंटीग्रल आप लिखेंगे जिस डायरेक्शन में हम लेना चाहते हैं वो इस डायरेक्शन में ई फील्ड अप्लाई किया है ना, तो इसी डायरेक्शन का जो पी का कंपोनेंट होगा which is P cos theta वो लेंगे हम। तो यहाँ पे उसे पी एक्स से रिप्रेजेंट हम करते हैं और यहाँ पे लेंगे बोल्ट्ज़मैन फैक्टर जो कि प्रोबेबिलिटी का आता है फैक्टर और आ, ये डी सॉलिड एंगल, ठीक है। और यहाँ पे भी आ, नीचे फिर पी है। जब आप एवरेज फाइंड आउट करते हैं तो प्रोबेबिलिटी को मल्टीप्लाई करते होते हैं उस क्वांटिटी से जिससे जिसकी आप एवरेज फाइंड आउट करना चाहते हैं उससे इंटीग्रेट करते हैं और डिवाइडेड बाय उस क्वांटिटी के बगैर जो वो होता है प्रोबेबिलिटी, उसकी टोटल प्रोबेबिलिटी जो बनती है उससे इंटीग्रेट करते होते हैं। तो ये यहाँ पे थीटा वेरी कर रहा है, ज़ीरो से पाई तक जा सकता है थीटा। स्फेरिकल कोऑर्डिनेट्स में भी हम जानते हैं थीटा की जो लिमिट्स होती हैं ज़ीरो टू पाई, और जो डायपोल भी ओरिएंट हो सकता है वो ज़ीरो से पाई से ज़ीरो तक ही हो सकता है, तो इसलिए इसकी लिमिट्स ज़ीरो टू पाई हम लेंगे। और इसमें वैल्यूज़ को पुट करते हैं। पी एक्स की वैल्यू होती है पी कॉस थीटा, ठीक है। एफ ऑफ थीटा की वैल्यू हमने अभी देखी थी वो P E plus P E cos theta divide by K T थी। डी ओमेगा जो होता है सॉलिड एंगल होता है और ये इक्वल होता है two pi sine theta d theta के, ठीक है। तो यहाँ पे वो भी पुट करते हैं two pi sine theta d theta. Division में यहाँ पे एफ ऑफ थीटा की value minus P E cos theta by K T और डी ओमेगा की value two pi sine theta d theta, ये zero to pi zero to pi. यहाँ पे हम डायरेक्ट रिजल्ट लिखेंगे, that is इसका जो इंटीग्रेशन आता है वो आता है dipole moment P simple dipole moment times ये जो पी था लैंगविन फैक्टर, तो ये इस इसको हम लैंगविन फंक्शन कहते हैं, सॉरी ये जो एल ऑफ अल्फ़ा है इसे हम लैंगविन फंक्शन कहते हैं। और लैंगविन फंक्शन की वैल्यू होती है cot hyperbolic of alpha minus one over alpha, ठीक हो गया। और ये लैंगविन ने सबसे पहले इसको सॉल्व किया था फॉर पैरामैग्नेटिक गैस, इसलिए उसके एहतराम में उसको ऑनर देने के लिए ये लैंगविन फंक्शन इसको नाम दिया गया इस पर्टिकुलर रिज़ल्ट को, ठीक हो गया। अब हम यहाँ पे अल्फ़ा की वैल्यू क्या है, अल्फ़ा है P E by K T cos theta को छोड़ के, क्योंकि कॉस थीटा वो इंटीग्रेशन में सॉल्व हो जाता है, तो P E by K T alpha की वैल्यू है। अब अगर अल्फ़ा वेरी स्मॉल हो, हम एल ऑफ अल्फ़ा में ये जो कॉट है, कॉट हाइपरबोलिक ऑफ अल्फ़ा है, इसकी वैल्यू अप्रॉक्सीमेटली हो जाती है one over A my one over alpha plus alpha by three approximately equal हो जाती है फॉर स्मॉल अल्फ़ा, ठीक है। तो यहाँ पे ये वाली वैल्यू अगर इधर पुट करें एल ऑफ अल्फ़ा में तो हमें मिलता है one over alpha plus alpha by three minus one over alpha, ये ये कैंसिल तो आ गया, एल ऑफ अल्फ़ा की वैल्यू आ गई अल्फ़ा बाय थ्री, ठीक है। और अल्फ़ा की वैल्यू क्या थी, K P E P E by K T, तो ये P E by three K T L of alpha की वैल्यू आ गई है जो हम यहाँ पे पुट कर देते हैं, सॉरी ये पी है, पी एल ऑफ अल्फ़ा की वैल्यू आई है P E by three K T, ये पी और पी पी स्क्वायर हो जाएगा, P square E by three K T. तो यहाँ पे हमारे पास एवरेज डायपोल मोमेंट आया है P square E by three K T. तो यहाँ पे अब जो Dipolar polarizability है उसका रिलेशन बनता है कि dipole moment, average dipole moment equals to dipolar polarizability times E field जो उस पर अप्लाई की गई है, टाइम्स ई फील्ड। तो यहाँ पे कंपेयर करें तो ये P bar P bar E और ई, और यहाँ पे अल्फ़ा डी की वैल्यू क्या हो जाएगी, अल्फ़ा डी की वैल्यू हो जाएगी P square by three K T, ठीक हो गया। तो ये पी जो है डायपोल मोमेंट है ईच मॉलिक्यूल का, ठीक है, परमानेंट डायपोल मोमेंट जो पहले से उसके पास मौजूद था इंट्रिंसिकली जब से वो वजूद में आया, क्योंकि उनकी अरेंजमेंट ऐसी थी, ठीक है। तो ये अल्फ़ा डी की हमें वैल्यू मिल चुकी है Dipolar Polarizability की, और यही हम फाइंड आउट करना चाहते थे, और ये हमने अप्रॉक्सीमेशन में किया है when alpha is very small. और मॉडरेट जब फील्ड्स होती हैं ना, मॉडरेट जब आप इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करते हैं तो ये वैल्यू टेन इस पावर माइनस थ्री से टेन इस पावर माइनस फोर तक की ही आती है, जो कि वही है कि alpha is very less than one, okay. तो अल्फ़ा को इवन वन करने के लिए P E by K T को वन करने के लिए जो इलेक्ट्रिक फील्ड अप्लाई करनी पड़ती है ना, वो टेन इस पावर नाइन के फैक्टर तक ही होती है, जो कि क्वाइट हाई है, और इतनी स्ट्रॉन्ग फील्ड्स हम नॉर्मली नहीं यूज़ करते। तो एक मॉडरेट फील्ड्स के लिए जो एवरीडे में यूज़ की जाती है उनके लिए अप्रॉक्सीमेशन यूज़ की जाती है, वरना ये वाला फार्मूला तो है ही है ना, ठीक है। सो यहाँ पे अगर इसकी ग्राफ बनाया जाए तो ग्राफ इसका कुछ इस तरह से बनाया जाता है। इस साइड पे हम अल्फ़ा अगर लें और इस साइड पे अगर एल ऑफ अल्फ़ा लें, ठीक है, लैंगेविन फंक्शन और अल्फ़ा के दरमियान का बनाया जाता है। तो फॉर स्मॉल अप्रोक्सीमेशन हमने क्या देखा है कि लैंगेविन फंक्शन किसके इक्वल आया था, अल्फ़ा बाई थ्री के इक्वल आया था, ठीक है। यहाँ पे अल्फ़ा बाई थ्री के इक्वल है, ओके। और फॉर स्मॉल अप्रोक्सीमेशन, और वरना ये किसके ऐसे है, ये कुछ ऐसा है, ठीक है। ये फॉर ऑल केसेस के लिए और ये फॉर स्मॉल अप्रोक्सीमेशन के लिए, वही अल्फ़ा अगर वेरी स्मॉल हो तो, तो ये हमारा ऐसे टॉपिक ख़त्म हो जाता है।